जैसे कि आपको अंदाजा हो चुका होगा के जो एड़ाबी प्रीमियर की टाइम लाइन है बेसिकली वो ही आपका एक मेन विंडो है जिसमें आपने सारा अपना एड़िट करना है आप से देख सकते हैं कि किस तरीके से आपने री अरेंज और इनको मैनिपूलेट करना है अपने एसिट्स को तो उसके बाद जाके आपके पास काम नया बनता जाएगा आपके पास जो चीज़ आपने सोची भी है जिस तरीके से आपने अपनी स्टोरीबोरिंग की भी थी या जिस तरीके से पूरा फिल्म का स्क्रिप्ट ब्लान है उस तरह से आप उसको टाइम लाइन के थूट पोस्ट प्रड़क्शन में करते रहते हैं तो हमने पहले ठोड़ी ची टाइम करने लगे हैं जिसके साथ audio भी मुझूद है और हम देखेंगे किस तरीके से हम उस पर वीडियो पर अलग से काम कर सकते हैं साथ में उसकी audio को किस तरह separate कर सकते हैं इसको हम टेक्निकली लिंक और अन्लिक बोलते हैं हम आजा इसलिक्ज कियां उसक्तव किस पर इक्रेइव गया में कंट्रोल से भी कर सकता हूं अमिक एतанов तरहरा और जहांपбиरे ये इसट सपढ़े वे हैं मैं उस पात पर इला एक अपने फाइल को इंपोर्ट किया ऊपन किया यहां पर को अधर गरना सोर्स裡面 में मेरे पास यह फाइल खुल जाएगी स्पेसपार से प्ले आप देख सकते हैं कि आपके मीटर्स भी कन्फर्म कर रहे हैं कि आपके पास इस फाइल के अंदर आडियो भी मुझूद है तो यह मेरे पास एक ऐसी फाइल है अगेन, L से और, पास्ट परवट कर रहा हूँ, केसे मैंने इसको stop कर दिया, जे से मैं reverse किया और, अगर मुझे आप समझें यहाँ से यह पार्ट चाहिए, मैंने I in point लगाया, मैंने spacebar से play किया, और out point लगाया, आप देख सकते हैं अभी तरह हमारे पास timeline बनी भी नहीं है और हम इस footage को जब इस area में drag करेंगे तो हमारे पास automatically एक timeline, एक sequence create हो जाएगा जो बिलकुल इसी same settings के ऊपर होगा जिस setting पे हमारा footage था आप देख सकते हैं कि इनकी properties same है और further अगर आपको लगता है कि आपने setting change करनी है अपने sequence की timeline की तो आप यहां से sequence के tab में जा सकते है sequence setting में गए और इस वक आप देख सकते हैं कि इसका time base 25 frame per second है frame size 1920 x 1080 है और यह इसने खुद ही इसको select किया क्योंकि जो footage हमने पहली दफ़ा इसके ओपर drag करके रखी थी उसकी अपनी settings भी पिल्कुल exactly यही थी audio और video बहुत settings यहां से हम इसको दुबारा cancel करते हैं timeline पर दुबारा आते हैं अच्छा अब आप देख सकते हैं कि मैंने इस area में अपनी source window की जब यहां से मैंने mouse से पकड़के इसको drag किया timeline पर तो मेरे पास timeline पर video भी आ चुकी है और मेरे पास इसकी audio भी आ चुकी है जैसे कि हमने पहले जिकर किया था vertical हम इसको audio को zoom करते है timeline को पहले select करना होगा और हम देख सकते हैं सुन भी सकते हैं कि हमारे पास audio है इसके अंदर साथ में video भी है अगर मुझे इस specific area की सिर्फ video चाहिए होती तो मैं अपनी source window से ही मैं इसको यहां से drag करके ट्रैग video only की option को use करते वे यहां पर timeline पर रख सकता था अगर मुझे इसी specific in out की audio चाहिए होती तो मैं इसको audio को drag करके आप देख सकते हैं कि यहां पर video में तो वा option देगा ही नहीं आपको क्योंकि यह audio खाल है मैं इसको यहां पर रख सकता था तो अभी जितनी in out selection थी timeline पर मेरे पास यह सिर्फ video चल रही है आप देख सकते हैं इसमें audio नहीं है हमारे meters बिल्कुल खाली शो कर रहे हैं इस वक्त हमें और उसी के बाद जब मने audio को drag करके रखा था तो आप देख सकते हैं कि वीडियो हमारी black है क्योंकि हमारे बस timeline पर कुछ भी नहीं है वीडियो में और हमारे पास audio इसकी यहां पर play हो रही है तो अगर आप चाहें तो initially ही audio और वीडियो को separate कर सकते हैं लेकिन अगर आपने ऐसा नहीं किया और आपने timeline पर एक साथ ही audio वीडियो रख दी है अब आप चाहते हैं इनको separate करना या पर unlink करना तो आप यहां से भी कर सकते हैं अगर मैं इन पर right click करूँ तो यहां पर मेरे पास unlink की option है मैं इस पर click करूँगा आप देख सकते हैं कि इस वक मेरी audio और video unlink हो चुकी है और अब मैं चाहूँ तो सिर्फ video को select कर सकता हूँ आप देखने हैं audio select नहीं होई अगर मैं audio पर click करूँगा तो मेरी audio select हो जाएगी video select नहीं होगी और मैं इनको separately यहां से treat कर सकता हूँ मैं इनको separately move कर सकता हूँ या जहां पर भी मैं इसको use कर सकता हूँ मैं यहां पर आपको एक tip भी दे देता हूँ इसको दुवारा हम link कर रहे हैं फिलहाल और वो टिप यह है कि अगर आपने audio को सिर्फ selection या आपने mute करना हो तो आप alt key के साथ click करेंगे तो आपकी audio या alt के साथ आप सिर्फ video पर click करेंगे तो आप खाली audio या खाली video select कर सकते हैं आप देख सकते हैं इसको आपकी वीडियो और audio link है और अगर आप इसको audio और के साथ आपने select की और आपने इसको गलती से move कर दिया तो आप देख सकते हैं इसको आपको यहां पर कुछ यह-204 audio में भी और वीडियो में भी आपको option दे रहे है तो इसका मतलब क्या है कि आप आप इस audio को अपनी वीडियो के साथ sync out कर चुके हैं और यह option आपको वो तब ही देखा जब आपकी file linked होगी अगर आपकी file unlink है और अब आप इसको move कर देंगे तो अभी आपको indicate नहीं करेगा तो link का आपको एक फाइदा यह भी होता है कि घलती से अगर आपकी audio अपनी video source के साथ आगे या पीछे हो गई तो वो sync out हो जाएगी तो वो जो उसके साथ sync है audio का वो basically आपको out नजार आएगा तो अगर आप चाहें तो अपनी audio को link के साथ भी खाली alt के साथ click करने से अलग से treat कर सकते हैं या video को भी आप अलग से treat कर सकते हैं कर सकते हैं, move कर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो इसको unlink करके दोनों तरीकों से separate कर सकते हैं, अभी मैं आपको बताता हूँ कि हमारे पास जो यहाँ पर different layers हैं, उनका हमें क्या फायदा है, आप देख सकते हैं, हमारे पास वीडियो की भी बहुत सारी layers हैं, अगर मैं tilde की के साथ इसको full screen करूँ, इस वक्त हमारे पास जो हमारी timeline है, फुल screen है, और timeline का एक और बड़ा important function बैसिकली जो के है copy-paste करणा, जिस तरह से आप अपने और दूसरे software's में, खाव वर्ड हो, आप चीजों को पकड़के copy-paste या cut-paste कर सकते हैं, इसी तरह से आप अपनी Adobe Premiere की timeline पर भी उनको copy-paste या cut-paste कर सकते हैं, और यह इसलिए भी बहुत ज़रूरी है कि आपके पास जो assets होते हैं, आपने सबसे पहले जब assemble की हैं, तो वो different locations पर हो सकते हैं, maybe आपके पास वो assembly के वक्त, वो end में कहीं पड़े हो, मैं इस वक randomly कुछ clips को select कर लेता हूँ, ताके मेरे पास multiple clips हो जाएं timeline पर तो आप देख सकते हैं कि मेरे पास इस वक timeline पर multiple clips select हैं, जो कि मैंने different sources से भी मैं चाहूँ तो ले सकता हूँ, या एक file से भी मैं उसको ले सकता हूँ, तो मैंने उनको assemble किया, मैंने उनको select, preview किया, उसके बाद मैंने उनको select किया, assemble किया, और अब जाके मैं उनको edit करने लग Let's see, अगर मेरे पास जो मेरी सबसे पहली file है, वो मुझे चाहिए, इस वक्त ये वाली, मैंने इसको यहाँ से copy कर सकता हूँ, मैं control C, और अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा edit जो है, बिलकुल timeline के शुरू से बने, अगर मैं home key press करूँगा, तो मैं बिलकुल start में आ जाँँगा, control V से मैं इसको paste करते हूँगा, तो जो copy किया हूँ, control C से copy होगा, और control V से paste होगा, copy से आपके पास timeline पे भी वो चीज़ पढ़ी रहेगी as it is, और अगर आप इसको चाहते हैं कि यहाँ से ही remove हो जाए, आपका final edit वहाँ पे बन रहे हैं, तो आप इसको control X से cut कर सकते थे, control X मैं प्रेस करूँगा, तो आप देख सकते हैं कि physically timeline से यहाँ से cut हो चुका है, और अगर मैं इसको शुरूर में दुबारा आज़ाँ, control V, तो यहाँ पर मैंने इसको paste कर दिया, तो आप देख सकते हैं कि इस तरीके से आप अपने edit को लेके आगे चल सकते हैं, इस तरह इस clip को मैंने पकरा, control X, control V, एक मैं आपको यहाँ पर short की और भी बता दूँ बड़ी important वो है up और down arrow की, आप देख सकते हैं कि अगर मैं इस पर down arrow की प्रेस करूँगा, तो वो next कट के उपर चला जाएगा, अगर दुबारा से down करूँगा, तो वो उसके और next पर च दुबारा down, और अगर मैं up करूँगा तो वो previous edit point पर, previous cut पर चला जाएगा, तो यह भी बहुत important की है जो आप use करते हैं, आप बार-बार इसको mouse से drag करके, आपको time भी लगेगा, आपके ज़रा system भी थोड़ा सा, उस पर थोड़ा सा burden होगा, तो आप जब down arrow की या up arrow की करें तो यहां से अगर आपको एक और चीज मैं बता दूँ, हमने copy देखा, हमने paste देखा, हमने cut देखा, पेस देखा, अगर हम इसको यहां पर बीच में कुछ insert करना चाहते हैं, तो यहां से इसको मैंने cut किया, और अब मैं चाहता हूँ कि यहां पर इस इन दो shots के बीच में उस shot को insert कर दूँ, जो कि अभी मैंने cut किया था, तो यहां पर control V करने से तो उसके ओपर यह override कर देगा, अगर मुझे बीच में insert करना है तो मैं control shift V करूँगा, और आप देख सकते हैं कि उसने बीच में खुद ही एक space बनाई, और next shot भी वहां का वहां मौँद है, timeline का एक और ब सकते हैं कि आपके पास एक layer में एक वीडियो है, और आप की वीडियो 2 में दूसरी वीडियो हो सकती है, इसी तरह वीडियो 3 में तीसरी वीडियो हो सकती है, तो आप सोच सकते हैं कि अगर आपके पास कोई multi cam editing है, एक talk show चल रहा है, एक continuous take है, तो आप इसको अगर resume कर लें क वीडियो 1 में आपके पास camera का एक angle है, वीडियो 2 में आपके पास दूसरा angle है, तो आपके पास layers इसी तरह पढ़ती जाएंगी, और आप उन layers को जहां जहां जिसको cut करेंगे, जिस shot को दिखाना चाहते हैं, वहाँ पर उसको easily दिखा सकते हैं, second जो layers की आपके पास choice है, वो तो आप देख सकते हैं, कि जिस तरह के अगर मुझे यहाँ पर कोई logo लगाना है, या मुझे यहाँ पर कोई text लिखना है, तो obviously वो उसके ऊपर एक और layer के ऊपर होगा, ना के वो same layer के ऊपर काम होगा, आप सोच सकते हैं, अगर same layer के कुछ भी काम होगा, तो वो delete हो जाएग split screens के लिए कुछ आपके पास, और multi view के लिए आपको और layers use करनी पड़ती है, इसको हम मजीद explore करेंगे, क्योंकि किस तरीके से हम multi screen करते हैं, जब हम split screens करते हैं, तो हमें किस तरह से और tools use करने होते हैं, वो हम आगर जाके मजीद इसको explore करेंगे, timeline का मैं आपको final conclusion ये देता होने हैं, जो भी shoot के है, वो material है, selection के बाद, आपके पास timeline पर आएगा, assemble होगा और उसको फेरा वहां से rearrange करके, manipulate करके, अपने edit बनाते रहेंगे, तो जितना अच्छा control आपका, आपकी timeline पर होगा, control से मेरा मतलब है, आपकी short keys, आपकी command, tools का usage, सारी चीज़े, जितना आपका वो बेतर होगा, उतना आपका पूरा process जोगा, वो smooth रहेगा, और सबसे important चीज़ क्या है, अकसर हमें देखने में मिलता है, लोगों के जहन में होता है, कि इस तरीके से आपने बनाना है, maybe shoot भी उस तरना से होता है, लेकिन physically timeline पर वो चीज़ेट नहीं हो रही होती, तो वो ही होती है, कि आपका mechanical control भी उसके अपर बहुत जरूरी है, तो जितना बेतर आपका control होगा, आप जितना इस पर practice करते जाएंगे, आपका control बेतर होता जाएगा, और आप मजीद बेतर perform कर सकेंगे, आगे आने वाले lectures में मजीद explore करते हैं, कि किस तरीके से हम अपनी edit को आग झाएट